आज हम एक कप सूजी से बहुत ही चटपटा और मज़ेदार नाश्ता बनाकर रेडी करेंगे। तो उसके लिए मैंने क्या किया, एक कप सूजी ले ली और उसी कप के आधे कप से मैंने दही ले लिया और साथ ही आधा कप मैंने पानी ले लिया। तो क्या किया, उसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद क्या करेंगे कि ये जो बैटर है इसे आधे घंटे के रेस्ट के लिए रख देंगे ताकि अच्छे से सूजी फर्मेंट हो सके और अच्छे से फूल जाए। आधे घंटे बाद हम चेक करेंगे सूजी हमारी अच्छे से फूल चुकी है। थोड़ा सा और पानी डालकर इसका एक हल्का सा पतला घोल हम रेडी करेंगे। इस तरह की कंसिस्टेंसी हमारी बैटर की होनी चाहिए जैसे अभी है। अब हम क्या करेंगे, दो बोल और ले लेंगे और आधा आधा बैटर इनमें डाल देंगे। मीन्स दो बोल में तो इक्वल बैटर चाहिए और एक में थोड़ा सा कम बैटर चाहिए। तो मैंने तीनों में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब क्या करेंगे 10 से 15 मैंने लहसुन की कलियाँ ले ली है और एक मिक्सी ग्राइंडर जार ले लिया है। एक चम्मच मैंने लाल मिर्च डाल दी और थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक पेस्ट सा बना लेंगे। ये देखिए पेस्ट मैंने बना लिया है और ये पेस्ट डाल देंगे जो बिल्कुल कम वाला जिसमें सूजी थी उसमें डाल देंगे। मीन्स दो में तो इक्वल थी और इसमें कम थी, तो कम वाले में मैंने ये डाल दिया और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। बहुत ही चटपटा नाश्ता बनकर रेडी होगा। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अब मैंने दो कटोरी ले ली है और इन्हें अच्छे से हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। ये काम करना बेहद ज़रूरी है। और अब जो बैटर है हमारा वो उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा बेकिंग सोडा। तो जब भी हम कटोरी में डालें तभी ये काम करना है, नमक और बेकिंग सोडा वाला। और दोनों कटोरियों में हम बैटर को डाल देंगे और थोड़ा डैप डैप करके कढ़ाई में रख देंगे। पानी गर्म होने के लिए मैंने पहले ही रख दिया था। पानी गर्म होने के बाद ये कटोरी इसमें हम रख देंगे और ढक कर सात से आठ मिनट तक स्लो गैस पे इसे हम पकाएँगे। सात से आठ मिनट बाद चेक करेंगे, सूजी हमारी अच्छे से फूल चुकी है। अब क्या करेंगे, जो मसाले चटनी हमने बनाई थी उस बैटर में थोड़ा सा नमक और बेकिंग सोडा डालकर ये भी इसके ऊपर से थोड़ी लेयर सी लगा देंगे। ये काम थोड़ा जल्दी जल्दी करना है, आप चाहे डायरेक्ट कढ़ाई में भी ये चीज़ डाल सकते थे, लेकिन मैं आपको ऑप्शन दे रही हूँ कि बाहर निकाल के भी आप कर सकते हैं। ये देखिए दोबारा से कढ़ाई में हम रख देंगे और चार से पाँच मिनट तक इन्हें भी हम कुक होने देंगे। चार से पाँच मिनट बाद होने के बाद जो एक और हमारा बोल में बैटर बच चुका था वो बैटर इसमें डाल देंगे। ये काम आपको बिल्कुल जल्दी जल्दी करना है और इस बैटर में भी थोड़ा सा नमक और बेकिंग सोडा डालने के बाद ही इसमें हम डालेंगे और चार से पाँच मिनट तक इसे भी हम कुक करेंगे स्लो गैस पे। चार से पाँच मिनट हमारी हो चुकी है और अब हम एक नाइफ की सहायता से चेक करेंगे। अगर हमारा नाइफ क्लीन निकल रहा है तो इट मीन्स हमारे अच्छे से कुक हो चुके हैं। और ये जो हमारा चटनी वाला बैटर था ये थोड़ा सा मेरा बच चुका था, तो इसमें मैं अप्पा पैन में डालकर अच्छे से अप्पे बना लूँगी।
और हमारा बैटर वेस्ट नहीं जाएगा। और अब क्या करेंगे, इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद इसे निकालेंगे। एक मिस्टेक मैंने यहाँ क्या कर दी कि मैंने पहले ही मेरे से वेट नहीं हुआ और पहले ही मैंने ये निकाल दिए, मीन्स कम्प्लीटली ठंडा नहीं होने दिया, तभी इसकी शेप अच्छे से नहीं निकल पाई। तो ये मिस्टेक जो मैंने की है वो आपने नहीं करनी है। थोड़ा सा पेशेंस रखिए, तभी आपने ये निकालनी है, कहीं मेरे वाली गलती आप भी कर दो। ये देखिए बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार नाश्ता हमारा बनकर रेडी हो चुका है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you so much for watching.